जोहार दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार Johar Exam में स्वागत है। दोस्तों आप लोग कैसे? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो दोस्तों रोजाना के आज मैं फिर से आप लोग के लिए सोशलॉजी का क्लास लेके आया हूँ, आके आया हूँ, जो जो कि दोस्तों आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। क्योंकि दोस्तों जो भी आप लोग का सिलेबस दिया हुआ है जेएसएससी के द्वारा jharkhand mahila supervisor के लिए सोशलॉजी के लिए, उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों आप लोग को पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। और दोस्तों या ये हम लोग का आज की क्लास नंबर आप लोग का थ्री रहने वाला है, ठीक है। इससे पहले हम लोग दो क्लास कर चुके हैं, तो उसका वीडियो नहीं देखे तो उसको आप लोग जाके देख लीजिए, ठीक है। इसका playlist बना दिया गया है, है ना। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा सोशलॉजी का दोस्तों हम लोग यूनिट नंबर 18 पढ़ रहे हैं, जो कि धर्म है ना, उसका टॉपिक धर्म है। उसी में दोस्तों हम लोग आज की इस क्लास में देखने वाले अल्पसंख्यक स्तर, संचार एवं धर्मनिरपेक्षता, है ना। और इसके बाद जितने भी टॉपिक दिया हुआ है धर्म जो यूनिट है उसमें, और हम लोग आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, है ना। आप लोग दोस्तों बताना चाह रहे हैं, आप लोग इस तरह का यहाँ पे आप लोग को बताया जाए कि एग्जामिनेशन में आप लोग एक भी प्रश्न नहीं छूटी है, ठीक है। जितना भी बताया जाएगा आप लोग यहीं से ही आएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग सोशलॉजी का नोट्स चाहिए तो आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग एकदम मिनिमम प्राइस में दोस्तों आप लोग को उपलब्ध करवा दिया जाएगा, है ना। और दोस्तों ये जो आप लोग को नोट्स बनाया गया है ये एकदम सिलेबस के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है, एक भी टॉपिक से बाहर नहीं है ना। यानी कि जेएसएससी के द्वारा जितना भी टॉपिक दिया गया है सभी इंक्लूड करके आप लोग को एकदम विस्तार पूर्वक बताया गया है, ठीक है। यानी कि कुल मिला के कह सकते हैं एग्जामिनेशन आप लोग का हंड्रेड में हंड्रेड आप लोग यहीं से आएगा, ठीक है। बशर्ते जितना आप लोग को नोट्स में उपलब्ध रहेगा सभी आप लोगों को पढ़ के जाना है, ठीक है, और प्रैक्टिस करके जाना है, है ना। अगर आप लोग को नोट्स चाहिए, है ना, तो आप लोग इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। लिख लीजिए eight seven eight nine one two two nine, देखिए एट सेवन, रुकिए फिर से लिखिए आप लोग, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। आप लोग इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग एकदम मिनिमम कॉस्ट में दोस्तों आप लोग को मिल जाएगा नोट्स, ठीक है। अगर आप लोग भी चाहते हैं jharkhand mahila supervisor में जॉब लेना, ठीक है, और सोशलॉजी नंबर को आप लोग स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो ये नोट्स आप लोग के लिए बहुत ही रामबाण होने वाला है, ठीक है। फिर से बोल रहे हैं आप लोग का एग्जामिनेशन में यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि फिर से बता रहे हैं आप लोग का सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आप लोग को यहाँ बताया गया है, है ना। तो चलिए हम लोग आज की देखते हैं अल्पसंख्यक स्तर एवं संचार धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। तो देखिए अल्पसंख्यक स्तर, है ना, अल्पसंख्यक स्तर देखिए, अल्पसंख्यक समुदायों के स्तर एवं मूल्यांकन करने के लिए विभिन्न सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक मानकों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अल्पसंख्यक समुदाय स्तर को मूल्यांकन करने के लिए हम लोग उसके सामाजिक स्थिति को देखेंगे, उसके राजनीतिक स्थिति को देखेंगे, आर्थिक स्थिति को देखेंगे और उसका मानकों का उपयोग करके हम लोग उसका मूल्यांकन कर सकते हैं। इन मानकों के आधार पर उनकी स्थिति और चुनौतियों का विश्लेषण किया जा सकता है। तो हम लोग सबसे पहले जानेंगे सामाजिक स्तर, ठीक है। अल्पसंख्यक के सामाजिक स्तर के बारे में हम लोग जानेंगे। दोस्तों, तो हम लोग सबसे पहले जानेंगे समाज की स्थिति के बारे में, उसके बाद उसका आर्थिक स्थिति, उसके बाद राजनीतिक स्थिति के बारे में जानेंगे और उसका मूल्यांकन करेंगे, है ना। तो देखिए, शिक्षा, सामाजिक स्तर में सबसे पहले क्या है, शिक्षा। देखिए, अल्पसंख्यक समुदायों में शिक्षा का स्तर एवं उसकी शैक्षिक संस्थानों तक पहुंच होना चाहिए, ठीक है। स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता और स्वास्थ्य मानकों की स्थिति, आवास की स्थिति, आवासीय क्षेत्र की गुणवत्ता, ठीक है। देखिए, अगर हम लोग अल्पसंख्यक की सामाजिक स्तर की जांच करेंगे तो सबसे पहले हम लोग को देखना होगा कि उसका शिक्षा व्यवस्था कैसा है, है ना, उसका शिक्षा कैसा है, आ, उस समाज के लोग, उस अल्पसंख्यक के लोग पढ़े लिखे हैं कि नहीं, है ना, उससे शिक्षा के बारे में पता चल जाएगा। स्वास्थ्य देखना होगा, स्वास्थ्य सुविधा है कि नहीं, स्वस्थ उस समाज के लोग है कि नहीं, उसके आवास की स्थिति देखना है कि पक्का मस्त मकान में रह रहे हैं या फिर वही झुग्गी झोपड़ी में रह रहे हैं, ठीक है। इस सबसे आकलन किया जा सकता है, मूल्यांकन किया जा सकता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे अल्पसंख्यक के आर्थिक स्तर, राइट। तो आर्थिक स्तर में देखिए रोजगार के अवसर और रोजगार दर, है ना। देखिए आर्थिक स्तर क्या है, रोजगार, है ना। आर्थिक मतलब क्या, पैसा। रोजगार नहीं करेगा तो पैसा कहाँ से आएगा, व्यवसाय नहीं करेगा तो पैसा कहाँ से आएगा, ठीक है। इसलिए रोजगार भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। देखिए आय, आय स्तर और आर्थिक असमानता, है ना, आय स्तर और आर्थिक असमानता, है ना। देखिए संपत्ति, संपत्ति के मालिकाना हक और भूमि की उपलब्धता, इस सबसे हम लोग जांच कर सकते हैं, ठीक है, कि उस व्यक्ति या अल्पसंख्यक समुदाय के ऊपर उसका आ, मालिकाना हक है कि नहीं, उसका पास भूमि है कि नहीं, उसका आर्थिक स्थिति कैसा है, कितना कमाता है, है ना, वो रोजगार करता है कि व्यवसाय करता है कि घर में ही रहता है, ठीक है। इस इस चीज़ से उसका आर्थिक स्थिति का पता लग जाएगा, राइट। नेक्स्ट आप लोग राजनीतिक स्थिति, ठीक है, क्या है, राजनीतिक स्थिति, यानी कि राजनीतिक स्तर देख लीजिए, प्रतिनिधित्व, ठीक है, कि राजनीतिक में उस समाज के अल्पसंख्यक दल के कितना प्रतिनिधित्व है, कितने लोग राजनीतिक करते हैं, है ना। देखिए राजनीतिक प्रतिनिधित्व और निर्णय लेने की प्रक्रिया, भागीदारी से भी और राजनीतिक स्तर का पता लगाया जा सकता है अल्पसंख्यकों का, है ना। सुरक्षा की बात करते हैं, सुरक्षा की स्थिति और सामाजिक न्याय से भी हम लोग राजनीतिक स्तर का पता लगा सकते हैं। और है कानूनी अधिकार, कानूनी अधिकार की सुरक्षा और उनके प्रति जागरूकता, इस चीज़ का भी जांच करके हम लोग राजनीतिक स्तर का पता लगा सकते हैं, राइट। अब हम लोग बात करते हैं संचार, है ना।
देखिए, संचार किसी भी समाज में अल्पसंख्यक समुदायों के समावेश और उनकी समस्याओं के समाधान के लिए महत्वपूर्ण है ना। देखिए, कह रहा है संचार किसी भी समाज में अल्पसंख्यक समुदायों के समावेश और उनकी समस्याओं के समाधान के लिए महत्वपूर्ण है ना। देखिए, संचार सभी समुदायों के लिए बहुत ही आवश्यक है, है ना, चाहे अल्पसंख्यक की बात करें चाहे बहुसंख्यक की बात करें, सभी के लिए संचार बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। तो संचार के विभिन्न माध्यम हैं, जैसे देखिए मीडिया है, मीडिया के अंतर्गत आप लोग का आ जाएगा प्रिंट मीडिया। प्रिंट मीडिया में कौन कौन आएगा, समाचार पत्र हो गया, पत्रिकाएँ हो गया, पुस्तकालय, पुस्तकाएँ जो अल्पसंख्यकों की आवाज़ उठाती है, है ना। इलेक्ट्रॉनिक मीडियम देखिए टेलीविज़न हो गया, रेडियो कार्यक्रम जो कि अल्पसंख्यकों के मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, है ना। इस सबसे भी हम आकलन कर सकते हैं। डिजिटल मीडिया देखिए वेबसाइट हो गया, ब्लॉग हो गया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गया, व्यापक दर्शकों तक पहुंच, है ना, इस सबसे हम लोग आकलन कर सकते हैं। और दूसरा मैं आप लोगों को सामाजिक संवाद, है ना, संचार की सामाजिक संवाद क्या है, तो सार्वजनिक बैठक है, समुदाय के सदस्यों के बीच संवाद स्थापित करने के लिए, है ना, सार्वजनिक बैठक की आहूत की जाती है। कार्यशालाएं और सेमिनार, है ना, कार्यशालाएं और सेमिनार, इसके बारे में देख लीजिए। जागरूकता बढ़ाने और मुद्दों पर चर्चा करने के लिए, है ना, कार्यशाला और सेमिनार के आयोजन क्यों किया जाता है, ताकि लोगों में जागरूकता बढ़े, है ना, कोई विशेष मुद्दे पर चर्चा हो, इसलिए किया जाता है। सांस्कृतिक कार्यक्रम, सांस्कृतिक आदान प्रदान और समावेश को बढ़ावा देने के लिए, है ना, जो भी कल्चर रहता है, संस्कृति रहता है, उसको और बढ़ावा देने के लिए, उसको और धूमधाम से मनाने के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाता है। जैसे झारखंड में आप लोगों बरसात के दिन में जो कि भादो बोला जाता है ना, भादो के मंथ में आप लोग को कर्मा देखने को मिलता है, सरहुल आप लोग का देखने को मिलता है। ये सब क्या है, सांस्कृतिक कार्यक्रम है, है ना। ये सबसे करने से क्या होता है, एक लोगों से एक मेल मिलाप होता है, है ना, एक भाईचारा का संकेत मिलता है और इससे संस्कृति को भी आगे ले जाने में मदद मिलता है ना, और संस्कृति के बारे में भी सभी लोगों को पता चलता है, राइट। अब हम लोग देखते हैं धर्मनिरपेक्षता, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है धर्मनिरपेक्षता। तो ये क्या है, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं, है ना। तो देखिए धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है आप लोग का राज्य और धर्म के बीच स्पष्ट विभाजन, है ना। राज्य धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है राज्य और धर्म के बीच स्पष्ट विभाजन, जिससे सभी धर्मों के लोगों को समान अधिकार अवसर मिले। धर्मनिरपेक्षता की कुछ प्रमुख पहलू हैं। देखिए धर्मनिरपेक्षता के मतलब है कि कोई भी राज्य या कोई भी राज्य धर्म के आधार पे लोगों को भेदभाव नहीं कर सकता, है ना। अ, सभी धर्मों का राज्य में सम्मान किया जाएगा, देश में सम्मान किया जाएगा, किसी भी धर्म के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये भारतीय संविधान कहता है, यह धर्मनिरपेक्षता का मतलब यही होता है, है ना। तो देखिए इसका धर्मनिरपेक्षता का कुछ पॉइंट है, उसको आप लोग देख लीजिए। तो कानूनी और संवैधानिक प्रावधान है ना, धर्मनिरपेक्षता का कानूनी प्रावधान क्या है उसके बारे में जान लीजिए, है ना। देखिए समान अधिकार, सभी नागरिकों के लिए समान कानूनी अधिकार और धार्मिक स्वतंत्रताएं की गारंटी है ना। देखिए धर्मनिरपेक्षता, इसमें आप लोग कानूनी अधिकार देता है कि समान सभी नागरिकों के लिए समान कानून का अधिकार होगा, है ना, और धार्मिक स्वतंत्रता होगा। कोई व्यक्ति किसी भी धर्म का पालन कर सकता है, मान सकता है, किसी को इसमें रोक टोक नहीं किया जा सकता है, है ना। धार्मिक भेदभाव का निषेध, है ना। देखिए धर्मनिरपेक्षता में कानूनी संवैधानिक प्रावधान है कि धार्मिक भेदभाव नहीं किया जाएगा, है ना, यानी कि धार्मिक भेदभाव पर रोक, धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, यानी कि निषेध। वही आप लोगों को बताएँ, धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, है ना। नेक्स्ट है आप लोग का शैक्षिक और सांस्कृतिक स्वायत्तता, ठीक है, ये अधिकार क्या है देख लीजिए। सभी धार्मिक समुदायों को अपनी शिक्षा और सांस्कृतिक संस्थाओं की स्थापना और संचालन का अधिकार है ना। भारतीय संविधान में ये कहा गया है कि सभी धार्मिक समुदायों को अपनी शिक्षा देने का अधिकार है, सांस्कृतिक संस्थाओं की स्थापना और संचालन करने के अधिकार है, है ना, ये सब अधिकार है। अब हम लोग देखते हैं, देखिए धर्मनिरपेक्षता का सेकेंड पॉइंट देख लेते हैं, राजनीतिक प्रक्रिया है ना। कानूनी संवैधानिक प्रावधान तो हम लोग जान लिए, तो हम लोग देख, देखेंगे राजनीतिक प्रक्रिया। क्या देखेंगे? राजनीतिक प्रक्रिया, राइट। देखिए समान राजनीतिक भागीदारी, क्या है समान राजनीतिक भागीदारी? सभी धार्मिक समुदायों को राजनीतिक प्रक्रिया में भाग लेने का समान अवसर है, है ना। सही बात है, सभी समुदायों को, चाहे हिंदू है, मुसलमान मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, पादरी है, जो भी है, सभी लोगों को राजनीतिक में आने के अधिकार है, सभी लोगों को पॉलिटिक्स में आने का अधिकार है, सभी लोगों को नेतृत्व करने का अधिकार है, है ना। ये सब अधिकार है, इससे किसी को वंचित नहीं किया जा सकता है। कोई भी समुदाय के रहे, कोई भी जाति के रहे, ऊंच रहे, नीच रहे, किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, राइट। देखिए धार्मिक स्वतंत्रताएं, राजनीतिक में धार्मिक स्वतंत्रताएं भी है। देखिए सरकार और राजनीतिक दलों को धर्मनिरपेक्ष नीतियों का पालन करना, है ना। जितने भी भारत में राजनीतिक दलें होते हैं, सभी लोग धर्मनिरपेक्षता का पालन करते हैं। सभी जाति धर्मों को लोग का समावेश रहता है, सभी जाति धर्मों का लोग रहते हैं। कोई ऐसा राजनीतिक पार्टी नहीं होता है, पॉलिटिकल पार्टी नहीं होता है जिसमें सिर्फ एक ही जाति के लोग राज करते हैं या फिर रहते हैं, है ना। यानी कि कुल मिला के सभी धर्म के लोग रहते हैं, है ना। देखिए अल्पसंख्यक अधिकार, अल्पसंख्यकों का क्या अधिकार है राजनीतिक में? देखिए विशेष नीतियाँ और योजनाएं अल्पसंख्यक समुदायों के अधिकारों की सुरक्षा करती है ना। देखिए कुछ नीतियाँ अल्पसंख्यकों के लिए बनाई जाती हैं, है ना, सरकार के द्वारा कुछ नीतियाँ बनाई जाती हैं जो उन लोग सिर्फ वही सब के लिए होता है, है ना।
अभी हम लोग का सामाजिक समावेश, सामाजिक समावेश क्या है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए। देखिए सांस्कृतिक आदान प्रदान, सांस्कृतिक आदान प्रदान करने का आ, मतलब है कि विभिन्न धार्मिक समुदाय के बीच सांस्कृतिक और सामाजिक आदान प्रदान को प्रोत्साहित करना है ना। देखिए सभी धर्म का अलग अलग कल्चर होता है, रीति रिवाज होता है, संस्कृति होता है, है ना। तो वही कह रहा है सांस्कृतिक आदान प्रदान यानी कि मिलजुल के हम लोग सभी संस्कृति को आगे बढ़ाना चाहिए, सभी समुदायों को, चाहे किसी भी धर्म का हो। इससे क्या होगा कि भेदभाव की स्थिति उत्पन्न नहीं होगा, लड़ाई झगड़ा जो होता है धर्म के लिए लड़ाई झगड़ा होता है वो बंद हो सकता है। नेक्स्ट आप लोग का धार्मिक सहिष्णुता, सभी धर्मों के बीच सहिष्णुता और सम्मान को बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है। सभी धर्मों को सम्मान देना चाहिए, है ना। किसी भी धर्म को नीच ऊंच नहीं कहना चाहिए, सभी धर्म का मानने, क्योंकि सभी धर्मों का मानने का उद्देश्य एक ही है, सभी को मिलजुल के रहना, किसी के साथ गलत नहीं करना, किसी के साथ अन्याय नहीं करना, किसी के साथ छल नहीं करना, किसी के साथ कपट नहीं करना, ये है, है ना। नेक्स्ट आप लोग सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय में क्या है देखिए, सामाजिक और आर्थिक नीतियाँ जो अल्पसंख्यकों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करती है, है ना। सामाजिक और आर्थिक नीतियाँ जो अल्पसंख्यकों के लिए आ, समान अवसर उपलब्ध कराती है, राइट। नेक्स्ट टॉपिक है आप लोग का भारत के जाति व्यवस्था पर विभिन्न धार्मिक आंदोलन, ठीक है। भारत के जाति व्यवस्था पे जो भी आंदोलनें हुई थी, धार्मिक आंदोलनें हुई थी, उन सभी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, है ना। देखिए कौन कौन धर्म के बारे में हम लोग देखने वाले हैं। देखिए बौद्ध धर्म के आंदोलन देखने वाले हैं, जैन धर्म, ईसाई, इस्लाम, ब्रह्मा समाज, आर्य समाज, है ना, इस सब का देखने वाले हैं, ठीक है। इसका क्या प्रभाव पड़ा है समाज में, तो देखिए भारत की जाति व्यवस्था पर विभिन्न धार्मिक आंदोलनों ने महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है ना। आ, सभी धर्मों ने कुछ प्रभाव डाला है, कुछ ना कुछ, है ना। इन आंदोलनों ने समाज में सामाजिक न्याय, समानता और सुधार की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान किया है। आइए इन आंदोलनों के प्रभाव पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, है ना। हम लोग सबसे देखेंगे, पहले देखेंगे बौद्ध धर्म का, है ना, इनका क्या प्रभाव पड़ा है समाज में, है ना। बौद्ध धर्म के बारे में हम लोग देखेंगे, क्या देखेंगे, बौद्ध धर्म के बारे, राइट। तो दोस्तों हम लोग देखेंगे बौद्ध धर्म का प्रभाव, है ना। समानता का सिद्धांत, समानता का सिद्धांत क्या है देखिए, गौतम बुद्ध ने जाति प्रथा, जाति भेदभाव के खिलाफ स्पष्ट रूप से आवाज़ उठाई है ना, जो कि बौद्ध धर्म का जो कि क्या बोलते हैं, जन्मदाता भी कह सकते हैं ना। बौद्ध गौतम बुद्ध ने जाति भेदभाव के खिलाफ स्पष्ट रूप से आवाज़ उठाया था, है ना, और समानता का प्रचार किया था, है ना। समानता मतलब सभी के साथ किसी के साथ भी भेदभाव नहीं किया जा सकता जाएगा, राइट, वही है समानता। बौद्ध धर्म में सभी मनुष्यों का सम्मान माना जाता है ना, किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता है, है ना। सामाजिक सुधार, सामाजिक सुधार क्या है? देखिए बौद्ध संघ में प्रवेश के लिए किसी जाति का निर्धारण नहीं था, है ना। बौद्ध में प्रवेश के लिए किसी भी जाति का निर्धारण नहीं किया गया था, है ना, जिससे निम्न जातियों के लोगों को उच्च सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त करने का अवसर मिला, है ना। जिसे ये क्या होता है, जाति में तो डिवाइड नहीं किया गया था, इससे छोटे जात के निम्न जाति के भी थे, उन लोग को भी ऊंचे जाति का प्रतिष्ठा पाने का, सम्मान पाने का अवसर मिला था, है ना। आधुनिक प्रभाव क्या पड़ा था बौद्ध धर्म का, वो देखिए। आधुनिक भारत में बौद्ध धर्म के पुनर्जागरण के माध्यम से, है ना, आधुनिक भारत में बौद्ध धर्म के पुनर्जागरण के माध्यम से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलित समुदाय के उत्थान के लिए, है ना, देखिए कौन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलित समुदाय के उत्थान के लिए बौद्ध धर्म अपनाया, जिससे समाज में जातिगत समानता की दिशा में एक बड़ा आंदोलन हुआ था, ठीक है। तो ये हम लोग बौद्ध धर्म के बारे में संक्षेप में जान लिए, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे जैन धर्म के बारे, है ना। जैन जैन धर्म का क्या प्रभाव था? अहिंसा और समानता। महावीर स्वामी ने अहिंसा और समानता का प्रचार किया था, है ना। महावीर स्वामी ने अहिंसा और समानता का प्रचार किया था। जैन धर्म में जाति के आधार पर भेदभाव की निंदा की जाती है ना। जैन धर्म में जाति के आधार पर भेदभाव की निंदा किया जाता है, यानी का जाति का कोई स्थान ही नहीं है बौद्ध धर्म में, जैन धर्म में, है ना। अब हम लोग देखेंगे संयम और तपस्या क्या है ये। तो जैन धर्म के पालनकर्ता और संयम तपस्या के माध्यम से आत्मशुद्धि पर जोर देते हैं। किस चीज़ में जोर देते हैं? आत्मशुद्धि पर जोर देते हैं, जिससे जातिगत भेदभाव को कम करने में मदद मदद मिलता है। इससे जातिगत जो भेदभाव होता है उससे कम करने में मदद मिलता है। अब देखिए जैन धर्म का सामाजिक न्याय, है ना, जैन धर्म का सामाजिक न्याय क्या है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए। देखिए जैन धर्म के अनुयायी सामाजिक न्याय और नैतिकता के सिद्धांतों का पालन करते हैं। जैन धर्म के अनुयायी सामाजिक न्याय और नैतिकता के सिद्धांतों का पालन करते हैं, जिससे समाज में जाति विभाजन को कम करने में सहायता मिलता है, राइट। अब नेक्स्ट है हम लोग का ईसाई धर्म। ईसाई धर्म के बारे में आप लोग जान लीजिए। देखिए समानता और सेवा, राइट, क्या है? समानता और सेवा। ईसाई धर्म ने जाति व्यवस्था को नकारते हुए समानता और सेवा का संदेश दिया। ईसाई धर्म ने जाति व्यवस्था को नकारते हुए समानता और सेवा का संदेश दिया। मिशनरी गतिविधियों ने शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं के माध्यम से निम्न जातियों में उत्थान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, है ना। मिशनरी जो थे, है ना, ईसाई लोग उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही बल दिया। अभी जितने भी भारत में देखने को मिलने मिलेगा प्राइवेट सेक्टर में स्कूल कॉलेज, बड़ा बड़ा स्कूल कॉलेज सब आप लोग का ईसाई लोग को ही देखने को मिलेगा, क्योंकि उन्होंने शिक्षा पे ज़्यादा फोकस किया है ना, इसलिए आज उन लोग भी तरक्की कर रहा है। कोई भी सेक्टर में जाइए आप लोग ईसाई समुदाय के लोग अधिक आप लोग को देखने को मिलेगा, है ना। अब देखिए ईसाई समुदाय का आप लोग सामाजिक सुधार देखिए। ईसाई मिशनरियों ने दलित और पिछड़ी जातियों के लिए स्कूल और अस्पताल खोले, जिससे उनके जीवन स्तर में सुधार हुआ। सही बात है, ईसाई मिशनरियों ने दलित और पिछड़ी जातियों के लिए स्कूल और अस्पताल खोला। सॉरी आप लोग तभी अस्पताल बोलने के लिए भुला गए, भूल गए थे, है ना। अस्पताल के क्षेत्र में बहुत ही अच्छा योगदान दिए हैं, है ना। रूपांतरण, कई निम्न जातियों के लोगों ने ईसाई धर्म अपनाया, जिससे उन्हें सामाजिक भेदभाव से मुक्ति मिली, है ना। बहुत सारे जाति के लोगों ने ईसाई धर्म को अपनाया है। आप लोग रांची में जाइएगा, अधिकतर आप लोग ईसाई समुदाय के ही लोग देखने को मिलेगा। आप लोग उधर चल जाइए, खुट्टी चल जाइए झारखंड में, आप लोग गुमला चल जाइए, लातेहार चल जाइए, सिमडेगा चल जाइए, ये सब में आप लोग का धर्म परिवर्तन किए हुए लोग आप लोग अधिकतर देखने को मिलेगा, है ना, जो कि ईसाई धर्म को अपना लिए हैं। नेक्स्ट आप लोग का इस्लाम। इस्लाम धर्म क्या है, तो इसका प्रभाव देखिए आप लोग, एकेश्वरवाद और समानता, है ना। क्या है? एकेश्वरवाद और समता, समानता। इस्लाम में जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है। देखिए इस्लाम धर्म में भी जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है, सभी मुसलमानों को समान आ, माना जाता है और किसी भी जाति के लोगों को इस्लाम में प्रवेश की अनुमति होती है ना। किसी भी देखिए मुसलमान मुसलमान में भी आप लोग का इस्लाम धर्म में भी आप लोग का जाति व्यवस्था देखने को मिलता है, लेकिन किसी को भी जाति के आधार पर मस्जिद में प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता है, है ना। वही बोल रहा है यहाँ पे। सामाजिक एकता, इस्लाम ने जातिगत विभाजन को खत्म करने और सामाजिक एकता को बढ़ावा दिया, है ना। इस्लाम धर्म जो है, जो जातिगत विभाजन को खत्म करने के लिए और सामाजिक एकता को बढ़ावा देने के लिए बहुत ही कयास प्रयास किया है और कर रहा है। आप लोग को ईसाई धर्म में, सॉरी इस्लाम धर्म में जाति के आधार पर लड़ाई झगड़ा देखने को नहीं मिलेगा, है ना। देखिए रूपांतरण, कई निम्न जातियों के लोगों ने इस्लाम धर्म अपनाया, जिससे उन्हें सामाजिक भेदभाव से मुक्ति मिली और एक नई सामाजिक पहचान मिली, है ना। बहुत सारे लोगों ने भी ईसाई सॉरी इस्लाम धर्म को अपनाया, है ना, और जिनको अभी सामाजिक भेदभाव से भी मुक्ति मिला है। अब ब्रह्मा समाज, है ना, ये ब्रह्मा लिखाना चाहिए, ब्रह्मम लिखा गया, ठीक है। तो ब्रह्मा समाज के बारे में हम लोग देखेंगे तो इसका प्रभाव क्या है जाति व्यवस्था में, है ना। तो सबसे पहले सामाजिक व्यवस्था सुधार देखिए।
राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित ब्रह्मा समाज ने पूछ देगा राजा राम मोहन ने किस समाज की स्थापना किया था? तो ये ब्रह्मा समाज की स्थापना किया था, है ना। देखिए, और ये राजा राम मोहन राय ने ब्रह्मा समाज ने के जाति व्यवस्था के खिलाफ आवाज़ उठाया और समानता और स्वतंत्रता के सिद्धांत का प्रचार किया, है ना। धार्मिक पुनर्जागरण, धार्मिक पुनर्जागरण क्या है? तो देखिए, ब्रह्मा समाज ने हिंदू धर्म के सुधार और पुनर्जागरण की दिशा में कार्य किया। ब्रह्मा समाज है जो कि हिंदू धर्म में जो सामाजिक कुरीतियाँ थी उसको दूर करने के लिए उन्होंने प्रयास किया, है ना, और पुनर्जागरण के दिशा में वही काम किया, जिससे जातिगत भेदभाव को चुनौती मिली, है ना। शिक्षा और महिला अधिकार, ब्रह्मा समाज शिक्षा और महिला अधिकार क्या है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए। तो देखिए, ब्रह्मा समाज ने शिक्षा और महिला अधिकारों के लिए भी काम किया। ब्रह्मा समाज ने देखिए हिंदू धर्म में सुधार के साथ साथ महिला शिक्षाओं के अधिकारों पर भी काम करने का प्रयास किया, है ना, जिससे सामाजिक सुधारों को बढ़ावा मिला, है ना, जिससे सामाजिक सुधार था वो उसमें बढ़ावा देखने को मिला है। नेक्स्ट आप लोग आर्य समाज, आर्य समाज के बारे में आप लोग देख लीजिए, है ना, इसका क्या प्रभाव है जाति व्यवस्था में। तो देखिए, वेदों और पुनर्जागरण, वेदों का पुनर्जागरण, स्वामी दयानंद सरस्वती क्या है, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज ने वेदों के मूल सिद्धांतों पर जोर दिया और जाति भेदभाव को नकारा, है ना। देखिए, ये भी समाज आर्य समाज था, अभी ये भी जाति व्यवस्था को नकारा है। आर्य समाज का स्थापना किसने की? तो दया स्वामी दयानंद सरस्वती ने, है ना। देखिए, शुद्धि आंदोलन में आर्य समाज की बहुत ही बड़ा रोल था, है ना। तो देखिए, इसमें है आर्य समाज ने शुद्धि आंदोलन के माध्यम से जाति भेदभाव को खत्म करने और निम्न जातियों के लोगों को मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया। देखिए क्या है, आर्य समाज ने शुद्धि आंदोलन के माध्यम से जाति भेदभाव को खत्म करने का प्रयास किया, काम किया और निम्न जाति के लोगों को मुख्य धारा में लाने का भी प्रयास किया। अब देखिए सामाजिक सुधार, सामाजिक सुधार किया उसके बारे में आप लोग जान लीजिए। तो देखिए, आर्य समाज ने शिक्षा, महिला अधिकार और विधवा पुनर्विवाह के लिए अभियान चला, जिससे समाज में सुधार हुआ, है ना। आर्य समाज ने विधवा पुनर्विवाह जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ जाएगा विधवा पुनर्विवाह अभियान किसने चलाया था, तो ये आर्य समाज ने चलाया था, ठीक है। महिला अधिकार के लिए इन्होंने काम किया, है ना, शिक्षा के लिए काम किया। तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे झारखंड में पश्चिमीकरण और आधुनिकीकरण का क्या प्रभाव है, है ना।
झारखंड में पश्चिमीकरण और आधुनिकीकरण का क्या प्रभाव उसके बारे में पढ़ेंगे, है ना। ये आप लोग का जैसे के mahila supervisor के सोशोलॉजी में आप लोग का ये धर्म जो यूनिट है उसमें ये आप लोग का टॉपिक दिया हुआ है, ठीक है। ये हम लोग कल देखने वाले हैं, ठीक है। आज जितना पढ़ा है आप लोग को समझ में आया कि नहीं, आप लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है। समझ में आया फिर भी आप लोग कमेंट करके बताइए, नहीं आया फिर भी कमेंट करके बताइए, ताकि पता चलेगा कि किस तरह का आप लोग का आ, मिल रहा है कंटेंट, ठीक है। उसके हिसाब से आप लोग और बेटर से बेटर आप लोग के लिए कंटेंट ला सके, ताकि आप लोग का एग्जामिनेशन में हेल्प हो सके, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लोग का भी सपना है, अगर आप लोग का भी ड्रीम है, ड्रीम जॉब आप, अगर आप लोग का jharkhand mahila supervisor है, ठीक है, तो आप लोग के लिए रामबाण होने वाला, फिर से बोल रहे हैं, हर वीडियो में बोल रहे हैं और इस वीडियो में भी बोल रहे हैं, ठीक है, आप लोग का रामबाण होने वाला है, ठीक है। अगर आप लोग, आप लोग के लिए नोट्स बनाए गए हैं, ठीक है, jharkhand mahila supervisor sociology के लिए नोट्स बनाए गए हैं, तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और जितने भी जेएसएससी के द्वारा आप लोग को सिलेबस दिया गया है, सभी टॉपिक को एकदम विस्तार पूर्वक से गहन अध्ययन करके आप लोग को बनाया गया है, ठीक है। आप लोग को नोट्स तैयार किया गया है। अगर चाहिएगा, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोग का सौ में सौ क्वेश्चन आए तो आप लोग इसको परचेस कर सकते हैं, ठीक है, एकदम मिनिमम कॉस्ट में दोस्तों, ठीक है। आप लोग नंबर दे रहे हैं, इसमें आप लोग संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है। तो नंबर आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है, इस नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग एकदम मिनिमम कॉस्ट में मिल जाएगा दोस्तों। बाज़ार में कहीं भी आप लोग इस तरह का नहीं देखने को मिलेगा, बाज़ार में मिलेगा लेकिन थोड़ा बहुत आप लोग को देखने को मिलेगा, एकदम विस्तार पूर्वक नहीं रहेगा, बहुत सारे टॉपिक को आप लोग को छोड़ दिया जाएगा, तो उस तरह से आप लोग का एग्जामिनेशन आप लोग करेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ऑनर्स का जो पेपर है मोस्ट, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप लोग ऑनर्स हो गया और Paper 2 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिस स्टूडेंट का इन दोनों पेपर में पकड़ रहेगा, ठीक है, वही jharkhand mahila supervisor में जॉब ले पाएगा, अदरवाइज आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है, बहुत सारे लोग अभी से ही तैयारी कर रहे हैं, जब से फॉर्म निकला तभी से तैयारी कर रहे हैं, और कुछ लोग हैं कि अभी तक सोए हुए हैं, है ना। उन लोगों को मैं जगाने का काम कर रहा हूँ, लेकिन वो लोग सुन नहीं रहे हैं, है ना। नहीं सुनिएगा, जिसको जॉब लेना है वो तैयारी करेगा ही, जिसको लग रहा है एग्जामिनेशन नहीं होगा वो नहीं पढ़े, जिसको लग रहा है एग्जामिनेशन होगा वो पढ़े। इसका रिजल्ट आप लोग का एग्जामिनेशन में आप लोग रिजल्ट के टाइम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अभी भी वक्त नहीं गया है, अगर आप लोग चाहते हैं तो तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी jharkhand mahila supervisor की तैयारी करने वाले छात्र छात्राएं होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सके और सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सके, ठीक है। और जिनको भी नोट्स चाहिए आप लोग को दे दिए हैं नंबर, उसमें आप लोग संपर्क कीजिए, आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं।